बच्चों, हम ऑपरेशंस पढ़ रहे थे टेंसर का, उसी का ही फर्दर हम स्टडी करेंगे। तो उसमें इनर प्रोडक्ट आज हम पढ़ेंगे इनर प्रोडक्ट और क्वोशेंट लॉ। इनर प्रोडक्ट किसको कहते हैं? जब हम दो टेंसर का आउटर प्रोडक्ट करते हैं और फिर उसका कॉन्ट्रैक्शन करते हैं तो जो हमें आंसर मिलता है टेंसर का, उसको हम इनर प्रोडक्ट कहा जाता है। तो हमें क्या करना है इनर प्रोडक्ट ऑब्टेन करने के लिए, मालूम करने के लिए, पहले हमें दो दो टेंसर है, उसका हमें क्या करना है, उसका हमें आउटर प्रोडक्ट करना है, फिर उसका क्या करना है, हमें कॉन्ट्रैक्शन करना है। तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा इनर प्रोडक्ट, हमें इनर प्रोडक्ट मिलेगा। तो इसके लिए हम ले, समझ लेते हैं कि दो मिक्स टेंसर है A I J K mu nu, जो पाँच रैंक का टेंसर है, one two three four five, और इसके साथ आ, है ना, और दूसरा टेंसर है बी रो एम एन। तो पहले इन दोनों का क्या करना है, आउटर प्रोडक्ट हम करते हैं। सो फर्स्ट स्टेप है आउटर प्रोडक्ट। तो जब आप इसका आउटर प्रोडक्ट करोगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से, ये फाइव रैंक है और ये कितना रैंक है, थ्री रैंक है, तो आपको यहाँ कितना मिलेगा, सेवन मिलेगा, है ना, सेवन मिलेगा। तो C I J K M N mu nu rho, तो ये सेवन रैंक का टेंसर आपको मिला। तब आपको क्या करना है, तब हम इसके बाद हमें कॉन्ट्रैक्शन करना है। कॉन्ट्रैक्शन के लिए हम क्या करेंगे, C I J K M N mu nu rho, जो ये हमें आंसर मिला था, इसमें हम क्या करेंगे, जो एन और न्यू है इसको हम मतलब कॉन्ट्रैक्शन के लिए क्या करना पड़ता है, एक कोवेरिएंट टेंसर, सॉरी एक कॉन्ट्रावेरिएंट टेंसर और एक कोवेरिएंट टेंसर को दोनों को इक्वल रखना पड़ता है। तो इसमें हम ये कॉन्ट्रावेरिएंट में से एन ले लेते हैं, कोवेरिएंट में से म्यू न्यू ले लेते हैं, N is equal to nu. तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा C I J K M N mu N rho is equal to क्या मिलेगा, D I J K M mu rho. ये हमें आ, ये, इसे क्या कहते हैं, this is the inner product. और ये इसका रैंक कितना है, सिक्स है, सिक्स रैंक का है। और किस किसका किसके कौन से दो प्रोडक्ट ऑफ टेंसर्स हैं, फाइव रैंक का प्रोडक्ट का और थ्री रैंक टेंसर का जो हमने इनर प्रोडक्ट किया है, तो हमें रिजल्टेंट जो हमें मिला है वो है सिक्स रैंक का टेंसर हमें ऑब्टेन हुआ है। सो, ये किसकी आ, एक ऑपरेशन था टेंसर का। अब दूसरा है क्वोशेंट लॉ। क्वोशेंट लॉ क्या होता है, क्वोशेंट लॉ मीन्स एक तरीके से टेस्ट होता है, कोई भी एक क्वांटिटी है, सपोज एक्स मान लेते हैं, एक्स क्वांटिटी है, वो टेंसर है कि नहीं, ठीक है, उसको टेस्ट करना होता है। तो क्वोशेंट लॉ की हेल्प से हम उसको कर सकते हैं। तो क्वोशेंट लॉ में हमें क्या करना होता है कि इफ़ अगर जो इनर प्रोडक्ट है कोई भी अननोन क्वांटिटी, जैसे अननोन क्वांटिटी ये एक्स है, है इसके बारे में हमें पता नहीं है, आ, इसका हम इनर प्रोडक्ट करते हैं। इनर प्रोडक्ट में क्या करना पड़ता है, अभी ऊपर हमने देखा है आउटर प्रोडक्ट करना पड़ता है पहले, फिर कॉन्ट्रैक्शन करना पड़ता है। तो इसका अगर हम इनर प्रोडक्ट करते हैं कोई भी आर्बिटरी टेंसर के साथ, अगर हमें उसमें टेंसर मिलता है तो जो अननोन क्वांटिटी है वो टेंसर होती है, नहीं तो नहीं होती है। तो इस मेथड को क्या कहा जाता है, क्वोशेंट लॉ कहा जाता है। तो हम क्वोशेंट लॉ में क्या करते हैं, कोई भी अननोन क्वांटिटी एक्स है वो टेंसर है कि नहीं वो हम मालूम करते हैं। तो उस अननोन क्वांटिटी, ये जो अननोन क्वांटिटी है, अननोन क्वांटिटी का हम इनर प्रोडक्ट करते हैं। इनर प्रोडक्ट में क्या करना पड़ता है, पहले आउटर प्रोडक्ट करना पड़ता है, फिर कॉन्ट्रैक्शन करना पड़ता है किसी आर्बिट्रेरी टेंसर के साथ, है ना, किसी भी टेंसर के साथ इस, इस क्वांटिटी का हम इनर प्रोडक्ट करते हैं। अगर हमें जो आंसर मिला है वो टेंसर मिला है, तब ये क्वांटिटी भी क्या है, टेंसर है। तो इस, इसके लिए हम, आम, इसको समझने के लिए सपोज एक ये अननोन क्वांटिटी है एक्स अल्फ़ा जे ले लेते हैं, इसका हमने इनर प्रोडक्ट किया है ए आई जे बीटा के साथ, और बीटा जो हमें रिजल्टेंट मिला है बीटा अल्फ़ा बीटा ये हमें मिला है, और ये क्या है, टेंसर है। तो, तो इसमें जो ये है X alpha J, X alpha J, तो ये भी क्या हुआ, ये भी एक टेंसर हुआ, जहाँ पर ए जे बी के जो मिक्स टेंसर है, है ना, वो सेकंड रैंक का टेंसर है, उसके साथ हमने इसको इनर प्रोडक्ट किया तो हमें एक टेंसर क्वांटिटी मिली है। इसका मतलब जो ये अननोन क्वांटिटी है वो है टेंसर है। तो इसके लिए हम एक प्रूफ देख लेते हैं। <coughs> तो सपोज हम ये जो अननोन क्वांटिटी है अल्फ़ा एक्स अल्फ़ा जे, इसका हम इनर प्रोडक्ट करते हैं, मिक्स टेंसर है जिसका रैंक टू है, वन टू है ना, जिसका रैंक क्या है वन टू है, एक कॉन्ट्रा वेरिएंट में है और एक कोवेरिएंट में है, तो टू रैंक का है। और हमें B alpha beta, B alpha beta, तो पहले हम क्या करेंगे, ये, ये जो हमें प्रोडक्ट मिला है इसका हम ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। सो एक्स का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा एक्स बार, अल्फ़ा का हो जाएगा म्यू, जे का हो जाएगा न्यू, ए का हो जाएगा ए बार, जे का हो जाएगा न्यू, बीटा का हो जाएगा सिग्मा, बी का हो जाएगा बी बार, अल्फ़ा का म्यू और बीटा का सिग्मा।
तो इसमें वन बाय वन करके हम देखेंगे। सो पहले जो ये मिक्स्ड टेंसर है आर्बिट्री टेंसर जो हमने लिया है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन लेंगे। A bar nu sigma is equal to del x bar. Transformation में एक क्वांटिटी को विद रिस्पेक्ट टू दूसरे के साथ डिफ्रेंसिएशन कर दो। सो, उसको इस तरीके से शो किया जाता है x A x bar A j beta और बीटा अल्फ़ा बीटा क्या है वो भी टेंसर है उसका भी हमने ट्रांसफॉर्मेशन करना है तो b bar mu sigma is equal to del x alpha upon del x bar mu del x beta upon del x bar sigma beta alpha beta. तो अब इसमें अब इसमें हम क्या करेंगे आ, ये इक्वेशन में जो पहली फ़र्स्ट इक्वेशन थी यहाँ पर इक्वेशन नंबर डाल देते हैं इसको हम ले लेते हैं ये फ़र्स्ट इक्वेशन है इसको सेकंड इक्वेशन डाल लेते समझ लेते हैं ये थर्ड इक्वेशन है और ये है ना। अब इसमें हम क्या करेंगे आ, ये जो है इसमें हम फ़र्स्ट जो इक्वेशन है वो इसमें रख देंगे। तो पहली इक्वेशन कौन सी थी? ये वाली इक्वेशन वो इसमें रखेंगे तो ये हो जाएगा b bar mu sigma is equal to del x alpha upon del x bar nu del x beta upon del x bar sigma beta alpha ये हो जाएगा बीटा अल्फ़ा बीटा के बदले हो जाएगा x alpha j A j B. हमने ये जो बीटा अल्फ़ा बीटा है इसके बदले ये जो इसकी वैल्यू थी इक्वेशन वन से वो हमने इसमें सब्स्टिट्यूट कर दी है। तो ये अब इसमें क्या करना है इस इक्वेशन में जो ये हो गई फोर्थ इक्वेशन है ना, इसको फोर्थ इक्वेशन मान लेते हैं। तो इसमें जो थर्ड तीसरी और चौथी इक्वेशन है उसको सेकंड में रख देना है। तो सेकंड इक्वेशन हमारी ये थी x bar mu nu A bar nu sigma is equal to b bar mu sigma. तो इसमें बी बार म्यू सिग्मा की वैल्यू और इसकी value A bar nu sigma की वैल्यू इसमें डाल देनी है। तो ये क्वेश्चन को हम ऐसे लिख सकते हैं, ये हो जाएगा x bar mu nu x del x nu del x j, ऊपर से रख के इसमें डाल देनी है, रख देनी है। तो ये इस तरीके से ऐसे इसको लिख सकते हैं, del x alpha upon del x bar mu del x beta upon del x bar sigma x alpha j A j beta. ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। अब इसमें भी आ, इसको इस तरीके से हम लिख सकते हैं, आ, ये जो सब टर्म्स हैं उसको एक साइड रख देते हैं।
इसमें लाइट चली गई है सो अच्छा इसके बाद हम इसको इस तरीके से लिखेंगे। जो इक्वेशन हमें ऑब्टेन हुई थी वो ये वाली थी, X bar nu mu is equal to del X nu del X J del X beta upon del X bar sigma A J beta is equal to del X alpha upon del X bar mu del X beta upon del X bar sigma X alpha J A J beta. तो ये इसको एक साइड ले लेंगे, सो ये हो जाएगा del X beta upon del X bar sigma. जो यहाँ की जो टर्म्स हैं उसको इधर ले लेंगे, इधर ले, है ना, ट्रांसफॉर्म कर देंगे। सो ये A J beta X bar mu nu del X bar mu upon del X J. थोड़ा इसमें प्रैक्टिस करते रहना तो आपको ये सब लिखने की, है ना, लिख के प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा, इज इक्वल टू ज़ीरो। अब इसमें हम देखेंगे जो ए जे बीटा है, it is, ये क्या है, ज़ीरो नहीं हो सकता है, है ना, ये टर्म ज़ीरो नहीं हो सकती है। सो ये टर्म ज़ीरो नहीं हो सकती है क्योंकि मिक्स टेंसर है, तो ये वाली जो टर्म है इट शुड बी ज़ीरो, ये ज़ीरो हो सकती है। X bar mu nu X del X bar nu del X J minus del X alpha del X mu X alpha J, ये ज़ीरो हो सकती है। सो इन, इसका जब आउटर प्रोडक्ट हम करेंगे, outer product with del X M upon del X bar N, इसके साथ अगर आप आउटर प्रोडक्ट करोगे सो दिस इक्वेशन बिकम्स, ये वाली जो इक्वेशन है वो हो जाएगी X bar mu V del X M upon del X bar N del X bar nu upon del X J minus del X M upon del X bar N del X alpha upon del X bar nu X alpha J is equal to zero. So इस तरीके से हो जाएगा। अब इसमें ये जो और ये और ये है इसको हम लिख सकते हैं it can be written as ये हो जाएगा अगर इसमें हम m is equal to j ले लें, nu is equal to n ले लें, तो ये हो जाएगा this will become x bar mu nu del m j del nu n. ये वाली जो टर्म है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं डेल एम जे क्रोनेकर डेल्टा के फॉर्म में लिख सकते हैं और ये हो जाएगा डेल न्यू एन। सो ये हो जाएगा minus del x m del x bar n del x alpha del x bar mu x alpha j is equal to zero. अब इसमें ये कंडीशन डाल देनी है m is equal to j nu is equal to n. So this become ये क्या हो जाएगा, इस तरीके से हमें ऑब्टेन होगा, क्योंकि m is equal to j होगा nu is equal to n होगा तो क्रोनेकर डेल्टा क्या हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, तो हमें इस तरीके से ये ऑब्टेन होगा L j is equal to zero. और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं x bar nu mu is equal to del x j upon del x bar n del x alpha del x bar nu x alpha of j. तो ये हो जाएगा c bar mu nu is equal to del x j del x bar nu del x alpha upon del x bar nu c alpha j, इस तरीके से मिलेगा। तो ये जो था इसमें आ, ये वाली जो क्वांटिटी थी, what is this, this is the unknown quantity, ये अननोन क्वांटिटी थी, will be covariant tensor of second rank, और इसमें एक्स म्यू है, कोऑर्डिनेट सिस्टम है, है ना। तो ये जो है this is equal to this, ये हो गया c bar mu nu. So this is the tensor. हमें जो रिजल्टेंट मिला है वो क्या मिला है, टेंसर। तो इस तरीके से अननोन क्वांटिटी टेंसर है कि नहीं वो हमने फाइंड करी है।